नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम vivek Malik, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पे। बहुत सारे पैटर्न के बारे में सुना होगा। जिस टाइम कोई ट्रेडर अपनी ट्रेडिंग जर्नी स्टार्ट करता है, ट्रेडिंग कैरियर स्टार्ट करता है, तो सबसे पहले तो SNR सीखता है, उसके बाद थोड़ा मूविंग एवरेज है इंडिकेटरों पे जाता है, उसके बाद थोड़ा price action के जब कुछ पैटर्न समझने की कोशिश करता है, बहुत सारे पैटर्न उसके सामने आते हैं। और वो इतने कॉमन पैटर्न है, जैसे सिमेट्रिकल ट्रायंगल हो गया, फ्लैग पैटर्न हो गया, हेड एंड शोल्डर हो गया, डायमंड टॉप हो गया, डायमंड बॉटम हो गया, एम पैटर्न हो गया, double top, triple top pattern, triple bottom pattern. ये इस तरह के पैटर्न इतने कैजुअल हैं, तो क्या आपको लगता है कि ब्रोकर या इंस्टीट्यूशंस को ये ना पता होगा आपके stoploss कहाँ पे रखे हुए, तो पैसा कैसे बना पाओगे उन चीजों से? पैसा बिल्कुल नहीं बनने वाला। पैसा आपको बनेगा एक ऐसे पैटर्न से जिसको हम आज इंट्रोड्यूस करेंगे। और smart money concept में बहुत ही कम ऐसे पैटर्न है जिनकी वैलिडेशन smart money concept ने दी है कि हाँ ये वाला पैटर्न ऐसा है, इसने लिक्विडिटी खाई, इसके बाद इसका ऐसा स्ट्रक्चर बना, यहाँ पे हम अपना stoploss रख सकते हैं और यहाँ पे हम अपना टारगेट रख सकते हैं। इंडिकेटर के बारे में भी उस पैटर्न का प्योर एक इंडिकेटर भी है। अगर आप ज़्यादा मेहनत नहीं करना चाहते, प्रैक्टिस नहीं करना चाहते, तो उसका मैं एक इंडिकेटर भी आपको इंट्रोड्यूस करूंगा जिसमें प्रॉपर stoploss भी आपको मिलेगा, प्रॉपर टीपी भी आपको मिलेगा। तो इंडिकेटर कौन सा है? इंडिकेटर का नाम है quasimodo. quasimodo एक ऐसा इंडिकेटर है जिसको smart money concept ने वैलिडेशन दी। सीधा अपने चार्ट पे चलेंगे और पूरा कंसेप्ट quasimodo का समझेंगे, आप पूरा डिकोड करके रख देंगे, इसके पीछे की साइंस क्या है, कैसे वर्क करता है, कैसे हम इसको फाइंड कर सकते हैं, कहाँ पे अपने रखें stoploss, कहाँ पे रखें हम टीपी। बहुत मजेदार वीडियो होने वाली है, वीडियो में पूरा बना रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है, ठीक है। तो सीधा चलेंगे अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर।
दोस्तों अब हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर हैं और आज समझने की कोशिश करेंगे quasimodo pattern. बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न है, SMC में बहुत ज़्यादा यूज है इसका, ठीक। तो ध्यान से देखना है। सबसे पहले what is quasimodo pattern,
Modo,
ठीक है, किस तरह से पैटर्न बनता है, पैटर्न को समझने की कोशिश करेंगे। तो पाथ सेलेक्ट कर लेते हैं हम अपना। हमारा मार्केट जब कभी भी हायर हाई हायर लो लगाता हुआ चलता है ऐसे, ठीक, फिर नीचे आया और मार्केट ने अपना ये ब्रेक करा। ये ब्रेक करने के बाद मार्केट जब वापस अपना ये एक CHOCH कर दे, किसा इसे बोलते हैं फेक CHOCH कर दे। जैसे आपने कई बार देखा होगा मार्केट का मुंह नीचे की तरफ हो गया, वहां पे आपके बहुत सारे stoploss हंट हो जाते होंगे अगर उस कंडीशन में आप ट्रेड लेने जा रहे हैं, ठीक है।
तो इसमें हमारा quasimodo pattern कहाँ पे बनेगा, किस तरह से हम इसमें ट्रेड लेंगे, आपको मैं इसका एक बेहतरीन इंडिकेटर भी देने वाला हूं जो अपने आप आपको इसका stoploss सजेस्ट करेगा, इसका टारगेट 1 सजेस्ट करेगा, ऑटोमेटिक ही इसका टारगेट 2 भी आपको सजेस्ट करके देगा। बट मैनुअल और इसके पीछे की साइंस हमें समझनी बहुत ज्यादा जरूरी होती है, ठीक है। तो मार्केट जब इस तरह का स्ट्रक्चर क्रिएट कर लेता है तो एक तो यहां से लेके यहां तक का जो ये हाई बना, ये वाला हाई जो बना, अब मैं इसको डॉटेड करूंगा, ठीक है, ताकि ये अलग से इसकी पहचान हो सके। यहाँ से डॉटेड कर लेता हूँ मैं इसको, ये डॉटेड हो गया, ठीक है। और एक इसका इसने जो यहाँ पे ये लो लगाया, ठीक, तो इस पैटर्न को तो बोलेंगे हम quasimodo pattern, ठीक। हायर हाई भी लगाया था, उसके बाद अपना जो लास्ट लो था वो मार्केट ने तोड़ दिया। अब जोन कौन सा होगा जहां पे अगर मार्केट हमारा जाए तो वहां पे हमें सीधी सीधी ट्रेड लेनी होगी, तो वो जोन होगा इसके इस वाले हाई से लेके <clears throat> जिसने ये वाला हाई लगाया, ये जो हमने डॉटेड लाइन करी है, ये पूरा जोन जो होगा हमारा quasimodo जोन होगा। इसमें जैसे ही मार्केट जाएगा तुरंत हमें अपनी एक शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर लेनी है। और इसके जो टारगेट होंगे वो इसका पहला टारगेट इसका ये वाला लो होगा। <clears throat> इसका मैं थोड़ा कलर चेंज कर देता हूं ताकि आपको अच्छे से ये वाला लो होगा, और दूसरा इसका जो टारगेट होगा वो इसका ये वाला लो होगा। तो इस तरह से ट्रेड की जाती है quasimodo pattern में, ठीक। बुलिश साइड का आप समझ चुके, quasimodo pattern कितनी तरह के होते हैं, ये दो तरह के होते हैं। ट्रेड कहाँ पे बनेगी हमारी, ट्रेड हमारी बनेगी जब मार्केट यहाँ से, चलो पाथ ही सेलेक्ट कर लेता हूँ, जब मार्केट यहाँ से जैसे इसमें एंटर करेगा तो तब हम अपनी एक शॉर्ट पोजीशन के लिए जाएंगे। ये हम अपनी शॉर्ट पोजीशन के लिए गए, यहाँ पे हमारा stoploss हो गया, यहाँ से थोड़ा सा ऊपर रख सकते हैं। टारगेट इसमें हमारा कुछ फिक्स नहीं है, 1:2 उठाएं या 3 उठाएं। जहां पे हमारा ये लो होगा ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा ही होगा। जब हमारा ये फर्स्ट टारगेट हिट हो जाएगा तब हम अपना stoploss ट्रेल करके जीरो पे ब्रेक इवन पे ले आएंगे, ठीक, नो प्रॉफिट नो लॉस पे, और दूसरे टारगेट की वेट करेंगे। तो इस तरह से हमारा quasimodo pattern, ये वो पैटर्न है जिसमें हमें लिक्विडिटी स्वीप भी दिखाई जाती है, दिखाई दे रही है। यहाँ पे लिक्विडिटी उठा ली मार्केट ने, एक CHOCH भी कर दिया। इसके पीछे की अभी साइंस भी समझेंगे, ठीक। quasimodo pattern क्या है, किस तरह ये काम करता है, इसके पीछे की साइंस क्या है, अब हम वो समझते हैं। फिलहाल आप quasimodo pattern ऐसे बनेगा तो ट्रेड करेंगे, ये आपने समझ लिया। अब इसके नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं, ठीक है। ये सिमिलर आपको देखने में तो हेड एंड शोल्डर पैटर्न लगेगा जब बनता दिखाई देगा, ठीक।
ये ऐसा हेड एंड शोल्डर पैटर्न आपने देखा होगा price action में, बट क्या ये पैटर्न सही में काम करते हैं? कभी नहीं करते ये पैटर्न काम। ये पैटर्न बहुत कॉमन पैटर्न है, बहुत कॉमन ट्रेडर्स के लिए। जैसे ही आप मार्केट में एंटर होंगे आपको फ्लैग पैटर्न, जब आप सपोर्ट रेसिस्टेंस से थोड़ा सा आगे बढ़ते हो, ट्रेंड लाइन से आगे बढ़ते हो, मूविंग एवरेज से आगे बढ़ते हो, तो सबसे पहले आपको क्या फ्लैग पैटर्न दिख गया, सिमेट्रिकल ट्रायंगल दिख गया, हेड, बहुत कॉमन है ये। क्या आपके ब्रोकर को नहीं पता, क्या इंस्टीट्यूशन को नहीं पता कहाँ पे आपके stoploss पड़े हुए हैं? वो आपका stoploss हंट करेंगे, और हंट करने का मतलब ही क्या है कि भैया मार्केट को इस टाइम सीधी सीधी फ्यूल मिल गया, अब मार्केट अपनी ही डायरेक्शन में आगे की तरफ बढ़ेगा। तो quasimodo pattern कितनी तरह के होते हैं? दो तरह के होते हैं, सीधी सीधी बात है। अभी जो आपके सामने ये था ये बियरिश था, ठीक, ये ऊपर की तरफ जा रहा तो हम इसमें शॉर्ट की ट्रेड के लिए जाएंगे। ये हमारा पैटर्न कौन सा था? बियरिश पैटर्न था। बुलिश पैटर्न की हम बात करेंगे अभी। तो बुलिश पैटर्न में किस तरह का होता है, इसे ही थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, इसके साइड में हम अपना एक बुलिश पैटर्न बना लेंगे। तो अपना पाथ सेलेक्ट कर लेते हैं। बुलिश पैटर्न कैसा बनेगा? मार्केट ऊपर की तरफ से आ रही है, ये मार्केट आई, ये मार्केट आई, ये मार्केट आई, ये मार्केट आई, मार्केट ने अपना ये ब्रेक करा और फिर उसके बाद मार्केट ने अपना ये भी ब्रेक किया, यानी CHOCH कर दिया। चेंज ऑफ कैरेक्टर देख लो, माइनर स्ट्रक्चर में भी छोटे टाइम फ्रेम में चेंज ऑफ कैरेक्टर देख लो बस, ठीक है। चेंज ऑफ कैरेक्टर देखने के बाद आपको साफ साफ quasimodo जोन दिखाई देने लगेगा, ठीक। तो सीधा सीधा पहले की तरह यहां से ये, इसको ग्रीन कर देते हैं अब, ठीक है, यहां से ये और यहां से ये क्या बन गया? Quasimodo pattern. जोन कौन सा बनेगा? इस वाले लो से इस वाला लो, ये जितना भी होगा ये क्या है हमारा जोन बनेगा। कौन सा? Quasimodo zone. यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे मार्केट आएगा, इसको ही ले लेते हैं, जैसे ही मार्केट आके यहाँ टैप करेगा और आपको कुछ बुलिश कैंडल दिखाई देगी, चाहे इस पूरे जोन में या यहाँ पे दिखाई दे, यानी ये हमारा जोन टोटल एंट्री का जोन होता है भाई। इसके नीचे stoploss आप अपना एक हाई लो कोई पीछे का देख सकते हैं या फिक्स पिप्स रख सकते हैं, ठीक है। stoploss इसके नीचे रखना, ये जोन टोटल एंट्री का जोन है। तो जैसे ही यहाँ मार्केट आएगा, यहाँ से हम क्या करेंगे, ये करी हमने एक bullish trade open, stop loss यहाँ कहीं रख लेंगे। पहला टारगेट कौन सा होगा? ये वाला जो मैंने आपको बताया था, ये वाला हाई, ठीक है, ब्लू कर लेते हैं। और दूसरा हमारा टारगेट जहां से मार्केट यहां से मुड़ा था, ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। जैसे ही पहला टारगेट टैब होता है, ब्रेक इवन पर अपना stoploss ला के रख लेंगे, ठीक है। इस चीज को आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, दोनों पैटर्न जो मैंने बताए हैं कि भैया किस तरह से ये बनेगा। अब इसके पीछे की साइंस क्या है, साइंस समझने की कोशिश कर लेंगे हम थोड़ी सी, ठीक है। चलिए साइंस क्या है, मैं इसको रिमूव कर देता हूं और खाली पैटर्न छोड़ता हूं, ठीक।
इसको भी रिमूव कर देते हैं, ट्रेड को भी रिमूव कर देते हैं और इसके पीछे की जबरदस्त साइंस समझेंगे कि क्यों ये स्मार्ट मनी की कैटेगरी में रखा गया पैटर्न, बाकी सब की तरह नॉर्मल पैटर्न क्यों नहीं है ये, ठीक है। चलिए अब एक बात बताओ, यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, मैं लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ, कर दिया, चलो अच्छी बात है। मार्केट ने इसे भी मैं डिलीट कर दूँ अभी यहाँ से ताकि क्लियर तरीके से आपको समझ में आए। यहाँ पे भी मार्केट ने क्या किया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। अब जिस इंसान को smart money concept का पता ही नहीं, जैसे ही ये वाला ब्रेक करेगा वो समझेगा सपोर्ट ब्रेक हो गई। तो यहाँ पे क्या करेंगे सेलर्स, अपनी सेल पोजीशन ओपन कर लेंगे यहाँ पे कि ये तो ब्रेक हो गया भैया, अब मार्केट नीचे जाएगा, BOS बन गया, ठीक है। तो अपनी सेल पोजीशन जब ओपन करेंगे तो अपने stoploss कहाँ रखेंगे, यहाँ कहीं पे रखेंगे और अपना टारगेट यहाँ कहीं पे रखेंगे, ठीक है। तो मार्केट क्या करता है, यहाँ से वापस ऊपर की तरफ उनके stoploss हंट करने जाता है। और इस जोन से भी ऊपर क्यों जाता है, उसके पीछे की सीधी सीधी साइंस है। जैसे ही ये जोन ब्रेक होगा, कुछ लोग तो चेंज ऑफ कैरेक्टर देखे on the spot, early sniper entries वाले यहाँ पे एंटर करेंगे, ठीक है। और कुछ जो price action को ट्रेड करते हैं वो देखेंगे भाई ये रेसिस्टेंट टूट गई तो यहाँ से तो एक लॉन्ग पोजीशन बनती है, वो यहाँ से लॉन्ग पोजीशन ओपन करेंगे, जिनके stoploss यहाँ कहीं होंगे। और मार्केट अगर ये चलता है सारा दिन तो मार्केट केवल और केवल अपना फ्यूल ढूंढता हुआ चलता है, और मार्केट का फ्यूल होते हैं आप लोगों के stoploss. यहां से मार्केट क्या करेगा, वापस अपने quasimodo जोन में आएगा और ऊपर चला जाएगा। अब यहां पे देखो दोनों ही माइंड सेट किस तरह से उनको पूरी तरह फक करके फेंक दिया मार्केट ने, <laughs> ठीक है, देख रहे हो दोनों माइंडसेट फेल करे और मार्केट अपनी डायरेक्शन में ही ऊपर की तरफ चला गया। सेम साइंस इस वाले लॉजिक के पीछे है जो आपने ये देखा था, ये हमारा बियरिश वाला था, ठीक। मैं इसको हटा देता हूँ, साइंस समझेंगे इसकी, उसके बाद मैं इंडिकेटर आपको इंट्रोड्यूस करूंगा। इसका बहुत जबरदस्त स्ट्रेटेजी है भाई, एक तो लाइक जरूर कर दो, और लाइक तो यार अभी कर दो, अच्छा लग रहा है कंटेंट, चाहते हो रोज बनाऊं, कमेंट मुझे चाहिए भाई, फिर कमेंट कर दो। एक चीज आपको दिखाता हूं जबरदस्त, ये मेरा यूट्यूब चैनल है, यहाँ पे आप देख सकते हो stoploss का मैंने बताया था, stoploss का माइंडसेट क्या है, कहाँ पे रखना चाहिए हमें stoploss अगर आपके stoploss हिट हो रहे हैं। वैलिड चेंज ऑफ कैरेक्टर और BOS के बारे में, IFC candle, ये इंस्टीट्यूशन कैंडल होती है, इसे कैसे पहचाने हम मार्केट में, बहुत जबरदस्त चीज है, ये जरूर जाके देखो। फेयर वैल्यू गैप की पूरी जबरदस्त सीरीज मैंने यहाँ पे डाली थी, बहुत डिटेल में सब कुछ समझाया था। Price action versus ICT indicator बताया था मैंने इसमें आपको। यहाँ पे हमने रिजल्ट दिए थे अपने कुछ, डेली 20 पिप्स वाली मैंने स्ट्रेटजी आपको बताई थी, ऑर्डर रिक्लेम्ड और वैक्यूम ऑर्डर ब्लॉक के बारे में बताया था, ऑर्डर ब्लॉक के बारे में बताया था सारा कुछ। यहाँ पे भी ऑर्डर ब्लॉक मार्केट स्ट्रक्चर के बारे में बताया था, रिवर्सल फेयर वैल्यू गैप के बारे में बताया, forex trading ये सब बताया, इंड्यूसमेंट लिक्विडिटी बनाइए बताइए मैंने। यहाँ पे SMC breakout trading strategy जिसका 95% win rate 1:5 पे मैंने यहाँ पे बताया वो आपको। यहाँ पर दो ict के इंडिकेटर के बारे में बताया। 1 मिनट स्कैल्पिंग जो बताई थी मैंने SMC की कैसे कर सकते हैं, ये वीडियो जरूर देखें जाके आप, ठीक है। तो ये पूरी एक मेरी smart money concept की पूरी एक प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी जब आप मेरे चैनल पे जाओगे, तो यहाँ पे देख सकते हैं smart money concept, ये 48 वीडियो है, इसमें जरूर देखें। दूसरी सबसे बड़ी चीज, हमने जो हमारा लास्ट के जुलाई के जो मंथ थे इसमें 2324 पिप्स का हमने प्रॉफिट उठाया था, यानी आप 0.01 माइक्रोलोट से भी ट्रेड करते केवल $50 पोर्टफोलियो में डाल के, तो 2374 पिप्स का हमने यहाँ पे प्रॉफिट डाला था। आप उससे भी बहुत अच्छा खासा तकरीबन तकरीबन $230 बहुत ईजिली बना लेते हैं माइक्रो लोट से भी, ठीक है। तो अगर आपको मेरे प्रीमियम सिग्नल चाहिए आप ज्वाइन कर सकते हैं, मेरी मेंटोरशिप चाहिए, मुझसे कोर्स चाहिए, SMC मुझसे सीखना है, जबरदस्त ट्रेडिंग में अपना कैरियर बनाना है, भाई इधर उधर ग्रीड में मत भटको। देख सीधी सी बात है, जो आपको डेली बड़े बड़े पोर्टफोलियो दिखा रहे हैं ना यूट्यूब पर लाइव आके, बड़ी बड़ी गाड़ी दिखा रहे हैं, वो देख के अगर आप कोर्स लेने जाओगे तो हमेशा भाई फेल होगे। आप उनसे सीखने जा रहे हो या उनकी गाड़ी का ड्राइवर बनने जा रहे हो, सीधी सी बात है। अगर आप उनसे सीखने जा रहे हो तो आप कम से कम जाके उनके YouTube channel पर ये तो देखो भाई उसने कुछ नॉलेज की बात भी कह रखी है जिससे आप इत्तिफाक रखते हो। क्या उस इंसान को सही में नॉलेज है या केवल ग्रीड में लालच में आपको अंधा बना के अपना कुछ भी चीज वो बेचे जा रहे हैं। सबसे पहले नॉलेज पर जाओ, नॉलेज देखो सामने वाले बंदे में कुछ एजुकेशन जो कंटेंट है उसका वाकई में कुछ प्रीमियम चीज आपको डिलीवर कर भी रहा है या खाली लाइफ स्टाइल दिखा के कर रहा है, क्योंकि फेक लाइफ ट्यूटोरियल्स का आजकल जमाना है भाई, उन सब चीजों से बच के चलो। मेरे पास 10-20 करोड़ 50 करोड़ 100 करोड़ भी होंगे, आपके किस काम के भाई? किसी काम के नहीं है। आपके काम की केवल एक नॉलेज हो सकती है, और वो आप कब खरीदोगे? मेरे पैसे देख के नहीं, मेरी नॉलेज देख के ही खरीदोगे। तो सबसे पहले भाई नॉलेज पे जाओ, नॉलेज चेकआउट करो, ठीक। तो अब आगे हम यहाँ पे इस चार्ट पे, ठीक, यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे क्या साइकोलॉजी बनाई, जैसे ही ये ब्रेक करेगा इसको तो यहाँ पे बहुत सारे बायर्स आ जाएंगे भाई कि मार्केट ने इस टाइम रेसिस्टेंस तोड़ दिया और अपनी एक लॉन्ग पोजीशन ओपन कर लेंगे यहां से, ठीक है। इसको हटा देता हूं अभी मैं। और जब मार्केट इससे नीचे टूटेगा तो यहाँ पे क्या करेंगे, अपनी वो सेल पोजीशन ओपन करेंगे। तो मार्केट उन दोनों ही कंडीशन में, ठीक है, बायर्स को भी लपेटेगा और सेलर्स को भी लपेटेगा। यहाँ पे वो शॉर्ट पोजीशन ओपन करते हैं अपनी ये टूटने के बाद, ठीक है। तो जैसे आप बुलिश सिनेरियो में हुआ था, सेम उसी सिनेरियो में मार्केट कभी भी किसी भी मेजर पॉइंट पे ना बायर्स के stoploss छोड़ता ना कभी सेलर्स के stoploss छोड़ता। कुछ उदाहरण देख लेते हैं, उसके बाद इंडिकेटर आप लोगों के सामने इंट्रोड्यूस करूंगा। भाई कमेंट जरूर कर दो, इससे कोई फायदा तो मिलता नहीं, एक तो मेरा मोटिवेशन भाई थोड़ा सा आप रहे तो मैं डेली कोशिश करूंगा आप लोगों के लिए डेली वीडियो बनाऊं।
ठीक। और दूसरा जो मोटिवेशन, यूट्यूब एल्गोरिदम इस चीज को समझता है, बंदे कमेंट कर रहे हैं तो थोड़ा सा ज्यादा वाइड इंप्रेशन देना शुरू कर देता है वो, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखो भाई जरूर। चलिए देखते हैं अब हम यहाँ पे क्या बन रहा है। हमारा quasimodo pattern ही बन रहा है, यहाँ नीचे से देख लो, यहाँ से मार्केट गया, ये गया, मार्केट यहाँ आया, मार्केट यहाँ गया, मार्केट ने यहाँ पे क्या कर दिया, चेंज ऑफ कैरेक्टर कर दिया। देख रहे हैं आप सीधा सीधा। तो हमारा कौन सा जोन बना, ये रहा, कहाँ पे चेंज ऑफ कैरेक्टर करा, यहाँ पे करा इसने, ठीक है। तो अब हमारा जो सीधा सीधा जोन होगा वो हम ड्रॉ कर लेते हैं। मार्केट हमारा यहाँ से रिट्रेस होकर जाएगा, यहाँ पे हमारा मार्केट बन जाएगा और हमारा टारगेट, पहला टारगेट हमारा ये वाला लो होगा और दूसरा टारगेट हमारा ये वाला लो होगा। यहाँ से हम शॉर्ट पोजीशन में एंटर कर गए और हमारा यहाँ पे देखो दूर तक ट्रेल करोगे दूर तक चला जाएगा, ठीक है। इस तरह से हमें ट्रेड करनी होती है quasimodo pattern को देखते हुए। मैं सारी रिंग रिमूव करता हूँ और सीधा इंडिकेटर पर आपको लेकर चलूंगा, जो आपको सीधा stoploss भी बताएगा, सीधा टारगेट भी बताएगा, ठीक है। ये मैंने इस टाइम ओपन कर दिया अपना एक इंडिकेटर, ठीक। अप्लाई होने में थोड़ा टाइम लग रहा है। अरे ये गैप फिल वाला है तो उस पर काम करेगा। ये रहा, ये देखो, ठीक। जो मैंने बताया यहाँ पे quasimodo pattern बना था, यहाँ से यहाँ पे गया, यहाँ से यहाँ पे गया, एंट्री ये यहाँ पे हमारी एंट्री है, ये हमारा stoploss है और ये हमारा जो पहला लो था ये पहला टीपी, ये हमारा दूसरा लो था दूसरा टीपी। चलिए देखते हैं, अगर हम अपने इंडिकेटर के हिसाब से एंट्री बनाते हैं, stoploss हमारा जस्ट यहाँ पर रहेगा, थोड़ा बहुत रख सकते हैं इससे, क्योंकि ये वाला सारा जोन तो हमारा एंट्री का ही जोन है, यहाँ से लेके यहाँ तक का, ठीक है। तो हमारा टीपी पहला ये रहा और दूसरा जस्ट इसके नीचे है। ज़्यादा बड़े टीपी हमें मिल नहीं रहे, बट जब भी अच्छा आ रहा है यार, देखते हैं। ये देखो यहाँ पे हमारी जब मार्केट ने ऑर्डर हिट किया 3 कैंडल में हमारा बहुत ईजिली टारगेट आ गया। तो इस हिसाब से आपको देखना है। मैं छोटा करके आगे को चलता हूँ कहीं, देखते हैं अच्छा सिनेरियो कहीं मिल रहा है नहीं मिल रहा। दो ट्रेड हमारी यहाँ पे हैं, चलो यहाँ ये बन रहा, इन्हें देखते हैं। यहाँ पे हमारा इंडिकेटर शो कर रहा है भाई एक बुलिश quasimodo, ठीक है। ये 6 मई, लॉन्ग पोजीशन एंट्री हमारी यहाँ पर दिखा रहा है वो, तो हमारी एंट्री तो इस कैंडल पे हो गई, stoploss हमारा ये हो गया, और वहाँ के बाद हमारा मार्केट TP1 पे नहीं गया, थोड़ा सा नीचे जाके इसने stoploss हिट कर दिया। चलिए आगे देख लेते हैं क्या सीन बन रहा है। ये हमारा 7 मई को एक और quasimodo pattern बना। यहाँ पे हमारी एंट्री दिखाई दे रही है, यहाँ पे हमने एंट्री डाल दी और वेट करेंगे मार्केट का, मार्केट आके उसको हिट करे, ठीक। और हमारा TP1 होगा, TP1 ये रहा हमारा, तो हमारा TP1 जो है मार्केट ने यहाँ पे भी देखो 3 कैंडल के अंदर हिट कर दिया, ठीक है। तो इस तरह से आपको ट्राई करना है। सेम जो मैंने बुलिश बताया, बियरिश बताया, आपको ये सब चीज़ बहुत ईजिली समझा दी मैंने। ये हमारा एक और quasimodo pattern बंद हमें दिखाई दिया 13 मई को। ये मैं 5 मिनट के चार्ट पे देख रहा हूँ, 1 मिनट के टाइम पे भी करो सेम ही इसका विन रेट आने वाला है। मैंने इसके पीछे की साइंस बताई, आपको बता दिया, इंडिकेटर भी बता दिया। ऐसे टीपी अपने हिसाब से भी आप एडजस्ट, टीपी तो इसके देखो फिक्स रहेंगे, पहला लो सेकंड लो, stoploss आप देख लेना, ठीक है। अगर कोई इतनी बड़ी ट्रेड आपको दिखाई दे रही है जिसमें टीपी छोटा है stoploss बड़ा, वो वाली ट्रेड आपको बिल्कुल भी नहीं लेनी। यहाँ पे हमें एक शॉर्ट एंट्री दिखाई दे रहा है, ये वाला जोन तो हमारा यहाँ तक एंट्री का ही हो गया, तो stoploss जो इसने दे रखा है इससे थोड़ा सा ऊपर हम अपना stoploss रखेंगे। और हमारे दोनों टारगेट ये हैं, पहला टारगेट ये, सेकंड टारगेट ये, ठीक। अब वेट करेंगे हमारा मार्केट इनको हिट करता है या नहीं करता, आगे चलते हैं देखते हैं। और ये देखिए मार्केट ने यहाँ पे हमारा टारगेट भी हिट कर दिया। तो अच्छी लगी होगी वीडियो भाई, कुछ काम की चीज़ सीखने को मिली होगी। smart money concept में बहुत ही कम पैटर्नों को वैलिडेशन दिया गया है, ये उनमें से सबसे ज़बरदस्त पैटर्न है। ध्यान रखें इसका, जब भी बनता हुआ एक स्ट्रेटेजी को लेकर आप हमेशा नहीं चल सकते, आपके दिमाग में अच्छा ट्रेडर बनना है, 20 से 25 स्ट्रेटेजी हमेशा फिक्स होनी चाहिए। तो आज के बाद जब भी चलो आप चेंज या BOS का भी इंडिकेटर लगा लोगे, जब भी देखोगे ना छोटे माइनर में स्ट्रक्चर में भी अगर चेंज ऑफ कैरेक्टर हो रहा है तो समझ लो वो quasimodo pattern बन रहा है, लॉन्ग शॉर्ट वालों को खाने के लिए बन रहा है। और जब मार्केट लॉन्ग शॉर्ट वालों को खाने के लिए आ रहा है, आपके पास quasimodo pattern की नॉलेज अगर है तो आप वहां से डेफिनेटली पैसा बना के उठोगे। जहां पूरी दुनिया पैसा डुबा रही होगी ट्रेड करके, वहां ट्रेड करके पैसा बना के उठोगे भाई। बात समझ में आ गई? तो जल्दी से वीडियो को लाइक मार दो फटाफट, कमेंट मार दो एक बहुत बेहतरीन सा, मोटिवेशन मिले ऐसा। अच्छी लगी वीडियो अच्छा डाल दो, बुरी लगी वीडियो बुरा डाल दो, कोई दिक्कत नहीं। बुरी क्या पता भाई मेरी किसी चीज़ में कोई कमी हो तो मैं अगली बार से उस चीज़ में सुधार कर लूंगा। मेरी लैंग्वेज समझ में नहीं आ रही क्योंकि मैं बहुत सीधी तरीके से बोलता हूँ, सीधी तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ, ज़बरदस्ती की मैं एटीट्यूड अपनी किसी भी बात में लाता नहीं। आप बिल्कुल सब भाई हो, कोई स्टूडेंट नहीं है, कोई फैन नहीं है, बिल्कुल भाई हो आप।
स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, किसी भी टाइम कभी भी एनी टाइम व्हाट्सएप कर दो, तुरंत आपको रिप्लाई मिलेगा। कोर्स मुझसे चाहिए ले लो, प्रीमियम सिग्नल मुझसे चाहिए ले लो भाई, जो चाहिए वो ले लो। आपको आपके पास कुछ भी पैसे नहीं है फिर भी नॉलेज चाहिए, कोई ना कोई आपने ट्रेड ले ली गलत फंस रही या कुछ पैटर्न चार्ट BOS SMC के बारे में कुछ पूछना है आपको तो भी भाई मैसेज कर दो, आपको तो भी रिप्लाई मिलेगा। मैं हर टाइम आपके लिए अवेलेबल हूँ। बस आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ, छोटा सा कमेंट, छोटा सा लाइक कर दो, सब्सक्राइब करके जरूर जाना इस चैनल को। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए इजाजत दीजिए, धन्यवाद।